नमक की तरह कड़वा ग्यान देने वाला ही सच्चा मीत्र होता है। मीठी बात करने वाले तो चापुलूस भी होते हैं। इतिहास गवा है कि आज तक कभी नमक में कीडे नहीं पड़े। और मिठाई में तो अक्सर कीडे पड़ जाते हैं। अच्छे मार्ग पर कोई ब्यक् उच्छा जाता है कि पानी तो नहीं डाला। पर दारू में खुद हाथों से पानी मिला करके पीते हैं। वाहरे दुनिया और दुनिया की रीत। जो भाग्य में है वो भाग कर आएगा। जो भाग्य में नहीं है वो आ करके भी भग जाएगा। जिंदगी को इतना सिरियस मतलो मेरे प्यारे दोस्तों, यहां से जिन्दा बच करके कोई नहीं जाएगा एक सत्य यह है कि अगर जिन्दगी इतनी अच्छी होती तो हम इस दुनिया में रोते रोते हुए नहीं आते, मगर एक मीठा सत्य यह भी है कि अगर यह जिंदगी बूरी होती तो जाते जाते लोगों को रुला कर नहीं जाते वाहरे मानों का स्वभाव लास को हाथ लगाता है तो नहाता है पर बेजुबान जीव को मार के खाता है यह मंदिर मस्जिद भी क्या गजब की जगय है दोस्तों जहां गरीब बाहर और अमीर अंदर भीख मांगता है वीचित्र दुनिया का कठोर सत्य बरात में दुल्हे सबसे पीछे और दुनिया आगे चलती है मयत में जनाजा आगे और दुनिया पीछे चलती है यनि दुनिया खोशी में आगे और दूख में पीछे हो जाती है अजब तेरी दुनिया गजब तेरा खेल मुंबत्ती जलाकर मुर्दों को याद करना और मुंबत्ती बुजाकर जन्म दिन मनाना नई सदी से मिल रही है दर मेरा राज भाई भी करता नहीं भाई पर विश्वास बहन पराई हो गई और साली हुई खासम खास मंदिर में पूजा करे घर में करे कलेश बापु तो बोज लगे पत्थर लगे गणेश बचे कहाँ अवशेश हैं दया धरम इमान पत्थर के भगवान हैं पत्थर दिल इंस पत्थर के भगवान को लगते चपन भोग मर जाते फुट पात पर भूखे प्यासे लोग पहन मुखवटा धर्म का करते दिन भर पाप भंडारा करते फिरे और घर में भूखा बाप तो दोस्तों ये हैं हमारी दुनिया की रिवार दोस्तों अगर मेरी वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो आप लोग आगे भी शेयर करिए ताकि और भी इंसानों को सुन करके कुछ नकुछ तुसी मिली जाएगी दोस्तों अगर मेरी वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो इससे शेयर करना ना भूलिए शेयर करने से क्या